Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? होप आप लोग अच्छे होंगे। तो आज की रेसिपी होने वाली है biryani, जो कि मैं बनाने वाली हूँ अपने स्टाइल में, और गारंटी देती हूँ कि अगर आप इस मेथड से बनाएंगे तो आपकी biryani बहुत ही अच्छी बनेगी और बहुत टेस्टी बनेगी। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरुआत। सबसे पहले बासमती राइस मैंने एक के जी ले ली थी और जो सोक करके कम से कम आधे से पौन घंटे के लिए छोड़ देना है। एक के जी मैंने यहाँ पे चिकन लिया है और कम से कम सात से आठ मीडियम साइज़ के प्याज का बिरिस्ता बना लेना है। इसे काला नहीं करना है, बिल्कुल अच्छा एक शैलो लाइट होता है ना, वैसे करना है। तो यहाँ पे बिरिस्ता तैयार हो चुका है। मैं क्या कर रही हूँ, इसका मैं थर्ड पार्ट आप निकाल लूँगी और बस वन पार्ट थोड़ा सा मैं इसको तेल में ही डाल के छोड़ दूँगी। इसके बाद उसके ऊपर से ऐड करूँगी चिकन। जैसा कि आप देख रहे हैं, अगर कुछ समझने में दिक्कत हो तो विजुअली आप देख के समझ सकते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, इस तरीके से दो मिनट के लिए कम से कम सौटे करना है हाई फ्लेम पे जो हमारा बिरिस्ता है और ये हमारे चिकन को। ऑयल कम से कम मैंने डाला था एक कप के करीब, क्योंकि ऑयल थोड़ा ज़्यादा पड़ता है तभी biryani टेस्टी बनती है। ये सबसे सीक्रेट बात है। लोगों को लगता है कि मसाले से biryani अच्छी बनती है, लेकिन मैं आपको आज एक हकीकत बताती हूँ कि biryani तेल, अगर आप जितना तेल घी डालेंगे उतनी ही biryani टेस्टी बनेगी। हमें मार्केट की biryani क्यों इतनी पसंद होती है, क्या आपने गौर किया है कभी कि उसमें कितना तेल होता है? हम कहते भी हैं कि इसमें बहुत ज़्यादा तेल है, बट टेस्ट बनाने का तरीका ही यही है कि तेल थोड़ा ज़्यादा पड़ता है। Then यहाँ पे क्या किया है मैंने, अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया है टू टेबल स्पून भर के, और एक छोटी कटोरी में आ जाता है। तो इस तरीके से आपको इसे भी अच्छे तरीके से मिला के कम से कम आपको दो मिनट के लिए सौटे करना है कलर चेंज होने तक। इसका कलर बहुत अच्छा हो जाएगा और हल्की हल्की सी ना वो बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगेगी। एक बार ऐसी वाली ट्राई करेंगे आप, बहुत आसान है और जल्दी भी बन जाती है। टेस्ट तो वाकई बहुत अच्छी होगी। इसके बाद जो हमने बिरिस्ता साइड करके रखा था उसको ले लेना है और यहाँ पे मैंने 200 ग्राम के करीब दही ले लिया है। दही फिटी हुई है, खट्टी दही है। अब इसमें बिरिस्ता को अच्छे तरीके से चूर कर लेना है, लाइक बिल्कुल मैश कर लेना है। अगर आप चाहें तो मिक्सर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे हाथ से ही कर लिया था। इसके बाद क्या करना है, इस तरीके का बन जाएगा। फिर यहाँ पे हमारा चिकन सौटे हो चुका है, उसमें हम अब दही और इसमें पिसा हुआ बिरिस्ता डाल देंगे। इसे भी अच्छे से मिलाएंगे दो से तीन मिनट के लिए, इसको भी सौटे करेंगे। चिकन ना आपका कुक होते रहेगा। बीच में अब आपको डालना है हरी मिर्ची। यहाँ पे कम तीखी वाली हरी मिर्च डाल रही हूँ, साथ में कश्मीरी लाल मिर्च और भर के तीन टेबल स्पून मैं डाल रही हूँ यहाँ पे biryani मसाला। इसे अच्छे से मिलाना है और डाल देना है टेस्ट अकॉर्डिंग नमक।
और इसे ढक करके कम से कम पाँच से आठ मिनट के लिए आपको लो फ्लेम पे छोड़ देना है। इसमें आपका जो चिकन है ना वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से कुक हो जाएगा, ओवर कुक बिल्कुल नहीं होगा। और जब आप biryani बनाएंगे ना तो आपकी चिकन बिल्कुल साबुत साबुत सी नज़र आएगी और इसका कलर भी वाकई बहुत अच्छा आता है। तो ये पाँच से आठ मिनट के बाद का चिकन है, आप देख सकते हैं तेल भी कितने अच्छे तरीके से ऊपर आ चुका है और साथ में चिकन बिल्कुल ओवर कुक नहीं है, आपको चिकन साबुत दिख रहा होगा। अब हमें क्या करना है, चावल बनाना है। चावल को तैयार करने के लिए क्या करना है, जितना चावल हम लेते हैं उससे तीन गुना पानी हम लेते हैं और जितना कप या आप जिस चीज़ से भी मेज़रमेंट करते हैं चावल का, उतना ही आपको नमक डालना होता है, उतना ही टेबल स्पून आपको नमक डालना होता है। साथ में आप कुछ गरम गरम मसाले डाल दें, मैं ज़्यादा नहीं डालती हूँ क्योंकि मुंह में आने से ना घर वाले परेशान हो जाते हैं, मुंह में गरम मसाला आता है तो उन्हें अच्छा नहीं लगता है बिल्कुल भी। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ और गरम मसाला से खुशबू और टेस्ट भी अच्छी आती है। नमक डाल दिया, थोड़ा सा हम डाल देंगे तेल और अगर आप चाहें तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं, बट गर्मी में नींबू का रस का इस्तेमाल मत कीजिएगा, biryani उससे जल्दी ख़राब हो जाती है। यहाँ पे क्या है, सेवेंटी फाइव परसेंट कुक हो चुका है क्योंकि पानी मैंने बॉईल करके अलग से डाला था। और यहाँ पे एक जग के करीब आप पानी निकाल लेंगे, आधे से एक जग के करीब गर्म पानी निकाल लेंगे चावल में से ही। उसके बाद चावल को छानने के बाद एक दूसरी देगची में आप क्या करेंगे, नीचे चावल का तह डालेंगे और ऊपर से डालेंगे ये चिकन बना हुआ डालेंगे। जो हम तह की तह, तह पे तह लगाने वाली biryani होती है ना, वही है ये biryani. इसके बाद आलू डाल देंगे, पुदीना धनिया पत्ती डाल देंगे और बिरिस्ता हमें थोड़ा और उस वक्त के लिए बचा के रखना है जब हम ऊपर में थोड़ा डेकोरेट करेंगे, जिसके वजह से मतलब टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है और biryani देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, तह पे तह लगा रहे हैं, सेम सेम प्रोसेस कर रहे हैं। लास्ट के प्रोसेस में हम डालेंगे थोड़ा सा खुशबू जो आपके पास होगा केवड़ा वाटर। यहाँ पे मैं डाबर केवड़ा वाटर का इस्तेमाल करूँगी। इसके बाद क्या करना है, आपको थोड़ा सा कलर डाल दें या सैफरॉन का पानी भी डाल सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते होंगे कि मैंने तह पे तह लगा दिया है, ये हमारा लास्ट तह है। इसके ऊपर मैं अच्छे तरीके से आलू भी डाल देती हूँ क्योंकि मुझे आलू बहुत पसंद है। मैंने आलू कुक करना आपको नहीं बताया है। आलू कुक करना कोई भी बहुत ही आसान है, मतलब आपको आलू में रंग डाल के और थोड़ा सा नमक ज़्यादा डाल के आपको बॉईल कर लेना है, then उसको आपको हल्के तेल में फ्राई कर लेना है। यहाँ पे मैं अच्छे से ऊपर में केवड़ा वाटर डाल रही हूँ और साथ में हम डालेंगे कलर और उसे ढक करके और साथ में आपको सबसे मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट यही होता है, इंग्रेडिएंट नहीं प्रोसेस यही होता है कि मैं सबसे ऊपर में क्या करती हूँ, दूध में बिरयानी मसाले को मिला के अच्छे से ऊपर से स्प्रेड कर देती हूँ। ये वाला प्रोसेस आप कीजिएगा, उसके बाद आप देखिएगा आपकी बिरयानी गजब की बनेगी, बहुत ही टेस्टी बनेगी। ये मेरा हिडन प्रोसेस है, बहुत लोग डालते हैं, लोग कहेंगे कि इसमें क्या हिडन है, बट ये जो है प्रोसेस जो है, प्रोसेस भी मैटर करता है। ऊपर से मैं हल्का सा तेल भी डाल दे रही हूँ, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। तेल मैंने डाला है रिफाइंड ऑयल और मैंने डाला है थोड़ा सा घी, उससे कलर बहुत ही अच्छा आएगा और टेस्ट तो वाकई बहुत अच्छा होगा। बिरयानी मेरी बनके तैयार हो चुकी है, तो आप इस बिरयानी को ज़रूर ट्राई करेंगे और कमेंट करके मुझे बताएंगे कि बिरयानी कैसी लगी आपको, रेसिपी कैसे लगी। तो अगर आपको ये वाली रेसिपी अच्छी लगी है तो चैनल को करेंगे सब्सक्राइब, करेंगे लाइक, करेंगे कमेंट। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और प्लीज़ प्लीज़ इस बिरयानी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Bye bye.